हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम क्लास 10 के मैथ का एक सबसे इम्पोर्टेंट चैप्टर समांतर श्रेणी को आज पढ़ाने वाले हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको समांतर श्रेणी का संपूर्ण चैप्टर समाप्त करने वाले हैं। फ्रेंड्स, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आज हम उन महत्वपूर्ण वायरल प्रश्नों को देखेंगे जो आपके बोर्ड के एग्जाम के लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको इन प्रश्नों को पढ़ने से पहले आपको समांतर श्रेणी होता क्या है उसका बेसिक कंसेप्ट आपको बता देते हैं और समांतर श्रेणी में कौन सा फार्मूला प्रयोग होगा सभी कंसेप्ट आपका क्लियर कर देते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये समांतर श्रेणी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण फार्मूला है, ठीक है। इन्हीं फार्मूला के बेस पे आपका सभी सवाल आपको बताने वाले हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, पहला फार्मूला आपका आता है यनवा पद। देखिए फ्रेंड्स, यनवा पद का फार्मूला होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D होता है, ठीक है। जहाँ पे ए एन का मतलब होता है एनवा पद, ठीक है, ए का मतलब होता है प्रथम पद और इस डी का मतलब होता है सर्वांतर और एन का मतलब होता है पदों की संख्या। देखिए फ्रेंड्स, ये समांतर श्रेणी को समझते हैं पहले। फ्रेंड्स देखिए, आप कोई भी एक श्रेणी दिया रहेगा, जैसे दे मान लीजिए कि देखिए दो चार छः आठ डॉट डॉट इस तरह अनंत तक ना, मतलब अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो ये पहला पद लिखा रहेगा तो ये प्रथम पद होता है। क्या होता है? प्रथम पद। प्रथम पद को किससे दिखाते हैं? ए से दिखाते हैं। ए बराबर प्रथम पद क्या हो जाएगा आपका? दो हो जाएगा, ठीक है। जो पहला पद लिखा रहेगा वही प्रथम पद होता है। अब फ्रेंड्स देखिए, सर्वांतर का मतलब क्या होता है? सर्वांतर देखिए, सर्वांतर का मतलब होता है कि जब दो संख्या पास पास होगा तो अंतिम वाली संख्या में से पहली संख्या घटाई गई, यानी चार में से दो घटाइएगा। देखिए चार माइनस दो करेंगे कितना आएगा आपको? दो होगा। अब इस छः में से चार को घटाइएगा, यानी छः माइनस चार करेंगे कितना हो जाएगा? दो होगा। फिर अगला वाला पद यानी आठ में से क्या करेंगे, पहले वाले पद को घटाइएगा, आठ माइनस छः कीजिए कितना होगा? दो होगा। इसी तरह फ्रेंड्स जब आप इस तरह निकालते रहेंगे तो आपका ये जब भी अंतर आएगा दो दो आएगा, ठीक है। तो इस प्रकार की देखिए, इसके बीच में जब सर्वांतर आप निकालते हैं, इसके बीच में जो सर्वांतर होता है आपका बराबर होता है, तो यही श्रेणी आपको क्या कहलाता है? समांतर श्रेणी कहलाता है, ठीक है। और ये सर्वांतर जो होता है इसे डी से दिखाते हैं, तो डी का मान कितना प्रत्येक स्थिति में दो दो आ रहा है ना, ये क्या हो जाएगा आपका? सर्वांतर हो जाएगा, ठीक है। तो प्रथम पद आपका दो हो गया, सर्वांतर आपका दो आ रहा है, ठीक है। इसके अलावा फ्रेंड्स आपके सवाल में पदों की संख्या दिया रहेगा कि जैसे मान लीजिए कि दो यहाँ तक दस दे दिया ना, अब यहाँ तक दस दे दिया तो इसमें के बीच में गिन लेंगे टोटल कितनी संख्या हो रही है, जैसे यहाँ से दो चार छः आठ, फिर इसके बाद डायरेक्ट ये दस आ रहा है, तो इसका मतलब एन का मान कितने हो जाएगा, देखिए एक दो तीन चार एक ये पाँच, टोटल पदों की संख्या कितना हो जाता है, पाँच हो जाता ठीक है फ्रेंड्स। तो इस प्रकार से आपको सवाल में देगा और जब सवाल लगाएंगे तो सभी कंसेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स आपको सवाल लगा के हल करके बताते हैं जिससे आपका कंसेप्ट एकदम क्लियर हो जाए, ठीक है, आपको किसी प्रकार का डाउट न रह जाए। देखिए फ्रेंड्स आपका जो पहला नंबर का सवाल है क्या है कि समांतर श्रेणी तीन एक माइनस एक माइनस तीन डॉट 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 के लिए सर्वांतर होगा, यानी यहाँ पे आपसे क्या पूछ रहा है, सर्वांतर पूछ रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो देखिए अब जब सर्वांतर पूछ रहा है तो इसे आप लगाएंगे कैसे, देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप पहले हल लिखिएगा और देखिए इसको कैसे हम लगाते हैं, एकदम ध्यान से देखिए फ्रेंड्स। आपको क्या करना है कि नज़दीक के जो दो पद रहेंगे फ्रेंड्स, इसमें से अब लास्ट वाला पद में से पहला वाला पद घटाइएगा, यानी एक में से क्या करेंगे तीन घटाएंगे तो कितना आएगा, तीन में से एक गया माइनस दो होगा। अब क्या करेंगे इसमें से इस वाले को, यानी माइनस एक में से अब क्या करेंगे इसको घटाएंगे, यानी माइनस एक में से आप क्या कीजिएगा एक घटा लीजिएगा, ठीक है। तो जब घटाएंगे तो देखिए एक एक क्या हो जाएगा, माइनस माइनस जुड़ता है तो माइनस दो हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें से क्या कीजिए इस वाले पद को घटाइएगा तो माइनस तीन माइनस घटाना, देखिए जब माइनस रहता है तो कोष्टक में रखिएगा माइनस एक, देखिए कितना माइनस तीन, जब कोष्टक में माइनस तीन अंदर का चिन्ह बदल देंगे तो प्लस हो जाएगा, अब घटाएंगे तो कितना हो जाएगा माइनस दो। तो देखिए फ्रेंड्स इसमें पूछ रहा है कि सर्वांतर कितना होगा, तो सर्वांतर का मतलब होता है जब दो संख्याओं को घटाते हैं तो इसके बीच में जो अंतर आता है वही सर्वांतर होता है। तो यहाँ पे आपका आंसर में क्या लिखेंगे फ्रेंड्स, देखिए कैसे जैसे लिख रहे हैं उसी तरह लिखिएगा आप, सर्वांतर, और सर्वांतर को किससे दिखाते हैं डी से, और कितना आ रहा है सर्वांतर माइनस दो माइनस दो, तो आपका सर्वांतर कितना हुआ माइनस दो। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, बस चुटकियों में आप इसको लगा सकते थे फ्रेंड्स, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। अब अगला नंबर का सवाल देखिए फ्रेंड्स क्या है, इसमें सब कंसेप्ट आपको बताने वाले हैं फ्रेंड्स। आपका पूरा चैप्टर समांतर श्रेणी के जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल है पूरा चैप्टर आज समाप्त करने वाले हैं फ्रेंड्स, ठीक है। तो वीडियो का आप लास्ट तक जरूर देखिएगा फ्रेंड्स। देखिए यहाँ पे क्या है आपका हल पर देखिए लिखिएगा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स देखिए सवाल को पढ़िए ध्यान से, कह रहा है अनुक्रम तेरह दस सात चार डॉट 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 समांतर श्रेणी है। आपको बताना है कि ये जो श्रेणी दिया आपका समांतर श्रेणी है कि नहीं है। देखिए फ्रेंड्स समांतर श्रेणी पता कैसे करेंगे, तो आप क्या कीजिए कि दोनों पद जो नज़दीक में है ना, तो आप अगले वाला पद में से पहले वाला पद को घटा के देखिएगा, यानी कि दस में से क्या करेंगे तेरह घटाएंगे तो कितना आ जाएगा माइनस तीन आ जाएगा, ठीक है। अब इसमें से अगले वाले पद में से पिछला वाला पद यानी सात में से क्या करेंगे दस घटाइए, कितना हो जाएगा माइनस तीन होगा।
अब देखिए चार में से क्या करेंगे, सात घटाएंगे, यानी चार माइनस सात करेंगे तो माइनस तीन हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स जब इसके बीच में आपका सर्वांतर जो होगा बराबर होगा ना, यानी इसके बीच में जब सर्वांतर बराबर होता है तो उसे क्या कहते हैं, samaantar shreni कहते हैं। तो जो ये श्रेणी दिया है क्या आपका samaantar shreni है कि नहीं है, तो आंसर में लिखिएगा आप हाँ। क्या लिखेंगे आंसर में लिखिएगा कि जो ये दिया है आपका samaantar shreni है, तो यहाँ पे बस आंसर में हाँ लिखना था, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स ये सवाल दोनों आपको समझ में आ रहा होगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपका सवाल कैसे बनता है पेपर में। अगला देखिए फ्रेंड्स क्या है सवाल आपका। देखिए फ्रेंड्स तीसरा नंबर का सवाल कैसे हल करेंगे। samaantar shreni इक्कीस अट्ठारह पंद्रह, यहाँ डॉट डॉट दिया है का पंद्रहवां पद ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स इसके लिए फार्मूला कौन सा यूज करेगा, अभी आपको समझाया है ना कि जब यनवा पद अर्थात यहाँ पे क्या करा पंद्रहवां पद ज्ञात करना है ना, तो ये वाला फार्मूला लगेगा, ए एन बराबर A plus N minus one into D लगेगा, ये वाला फार्मूला लगेगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ए दिया है ना, ए का मतलब प्रथम पद आपको ज्ञात होना चाहिए। तो पहले यहाँ पे लिखिएगा जैसे लगा रहे हैं फ्रेंड्स इसी तरह आप बोर्ड की कॉपी पे एग्जाम में लगाइएगा, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा प्रथम पद, क्या लिखना है आपको, प्रथम पद लिखिएगा। प्रथम पद को किससे दिखाते हैं, ए से दिखाते हैं ना। ए बरा कितना, जो पहली संख्या लिखा रहेगा वही प्रथम पद होता है आपका फ्रेंड्स, ठीक है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, जो पहली संख्या लिखा होता है वही आपका प्रथम पद होता है। तो यहाँ प्रथम पद कितना हो गया, इक्कीस। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे ए का मान पता चल गया, यहाँ पर डी का मान भी चाहिए तो सर्वांतर निकालिए। अभी सर्वांतर निकालना आप सभी को सिखाएं कैसे निकाला जाता है। सर्वांतर को किससे दिखाते हैं, डी से। अब देखो डी का मान निकालना तो कैसे निकालेंगे फ्रेंड्स, आपको दो संख्या मतलब अंतिम वाली संख्या में से पहली संख्या घटाइएगा, नहीं अट्ठारह में से क्या करेंगे माइनस इक्कीस घटाएंगे तो कितना आ जाएगा आपका माइनस तीन, यानी सर्वांतर आ गया माइनस तीन। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका एन का मान तो यहाँ पंद्रहवां पद दिया रहा है, यही एन का मान होता है। तो एन का, एन का मान कितना होगा, यानी पदों की संख्या कितना होगा आपका पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। तब यहाँ पंद्रहवां पद निकालना है ना, देखिए फार्मूला कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखिएगा पंद्रहवां, पंद्रहवां पद बराबर होगा फार्मूला आपका ए प्लस कोष्ट में N minus one into D. बस यहीं पे मान रख के फ्रेंड्स आपको बस हल कर लेना। देखिए ए का मान कितना इक्कीस, इक्कीस रखिए, एन का मान कितना है फ्रेंड्स पंद्रह है ना, पंद्रह माइनस वन इन मतलब देखिए ये इंटू मतलब गुणा का चिन्ह होता है, डी, डी का मान माइनस तीन दिया है तो माइनस तीन रख लीजिए। अब इसी को आप फ्रेंड्स जैसे हल कर सकते हैं हल कर लीजिए। देखिए हल करते हैं, इक्कीस प्लस पंद्रह में से गया कितना हो जाएगा चौदह और गुणे माइनस तीन, ठीक है। यहाँ हो जाएगा इक्कीस प्लस, अब देखिए फ्रेंड्स चौदह का गुणा कर चौदह तो यहाँ बयालीस, चौदह तो यहाँ बयालीस हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ ध्यान दीजिए, प्लस का माइनस में गुणा करेंगे तो क्या होगा माइनस होगा ना, तो ये माइनस हो जाएगा, किसमें होगा ये माइनस। देखिए प्लस का माइनस में गुणा करेंगे तो माइनस हो जाएगा। अब इसको आप क्या कीजिए फ्रेंड्स घटा लीजिए, तो बयालीस में से इक्कीस घटाएंगे तो कितना होगा इक्कीस होगा, बयालीस में से घटाएं बयालीस के सामने चिन्ह माइनस का तो ये माइनस हो जाएगा। तो यही फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो आपका आंसर कितना होगा फ्रेंड्स देख लीजिए कितने सिंपल तरीके से लगाया है। तो आपका पंद्रहवां पद कितना होगा माइनस इक्कीस। इस प्रकार से सवाल को आपको लगाना था, ठीक है फ्रेंड्स।
कि समांतर श्रेणी में पंद्रहवां पद क्या होगा, तो पंद्रहवां पद आपका आ गया माइनस इक्कीस। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स चौथा नंबर का सवाल क्या है, अनुक्रम तीन छः नौ कामा बारह डॉट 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 ग्यारह में पदों की संख्या ज्ञात की। यहाँ पे पदों की संख्या मतलब एन का मान ज्ञात करना है। देखिए फ्रेंड्स आपको पूरा फार्मूला एनवा पद दिया रहेगा तो ये फार्मूला लगाना रहेगा और अंतिम पद आपको पता रहेगा। जैसे यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स ये आपका अंतिम पद है ना, तो अंतिम पद पता रहेगा तो कौन सा फार्मूला लगाना है, एल बराबर A plus N minus one into D. तो देखिए एनवा पद का फार्मूला यही होता है और अंतिम पद का फार्मूला होता है तो एल बराबर क्या हो जाता है, A plus N minus one into D, जहाँ एल क्या होता है अंतिम पद होता है। तो जब अंतिम पद पता रहेगा तो आपको ये फार्मूला लगाना है, ध्यान दीजिएगा फार्मूला में, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसको हल कैसे करेंगे, जब इसको हल करेंगे तो ये फार्मूला और आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्या करना है कि देखिए पहले जो सीरीज दिया आपको क्या है, इसमें तो एक प्रथम पद हो गया, तो यहाँ लिखिएगा प्रथम पद। प्रथम पद कितना है, ए बराबर आपका पता चल गया कि तीन है, ए बराबर कितना पता चल गया तीन। इसके बाद फ्रेंड्स आपको सर्वांतर ज्ञात करना है, तो यहाँ लिखिए सर्वांतर, क्या लिखना है सर्वांतर, सर्वांतर को डी से दिखाते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है कि जब सर्वांतर जब दो संख्या पास में होता है तो अंतिम वाली संख्या से पहली संख्या घटा लीजिए, यानी छः में से तीन घटाएंगे कितना हो जाएगा तीन, यानी सर्वांतर डी का मान पता चल गया तीन, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको पदों की संख्या पूछ रहा है, किसकी संख्या पूछ रहा है, पदों की संख्या, तो यहाँ लिखिएगा पदों की संख्या, पदों की संख्या, पदों की संख्या क्या है एन, और एन बराबर पूछ रहे थे ये क्वेश्चन मार्क हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स जो ये लास्ट में लिखा रहेगा डॉट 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 करके लास्ट में लिखा रहेगा, ये होता है आपका अंतिम पद, सबसे लास्ट में है ना, तो ये क्या हो जाएगा आपका अंतिम पद, ये हो गया आपका अंतिम पद। और अंतिम पद को किससे दिखाते हैं, यल से दिखाते हैं, यल बराबर कितना है एक सौ ग्यारह। देखिए फ्रेंड्स ये अंतिम पद का फार्मूला होता है यल बराबर A plus question N minus one into D, ठीक है। तो इस फार्मूला पर लगाना है। तो अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आप लिखिएगा अंतिम पद बराबर फार्मूला लिख देते हैं ना, अंतिम पद बराबर क्या हो जाएगा, यल बराबर क्या हो जाएगा A plus N minus one into D, ठीक है। अब जहाँ पे जो मान है फ्रेंड्स रख लीजिए, यल का मान दिया है एक सौ ग्यारह, तो एक सौ ग्यारह रखिए यहाँ पे। ए का मान कितना है आपका तीन है, तो तीन रख लीजिए, प्लस एन का मान ज्ञात करना है माइनस वन गुणे डी का मान कितना तीन आया, तीन कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स कैसे, बस इसी को आपको हल करके एन का मान ज्ञात कर लेना है। देखिए एक सौ ग्यारह, अब तीन को पक्षांतर करेंगे तो माइनस तीन हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा एन माइनस वन गुणे डी। अब एक सौ ग्यारह में से तीन को घटा लीजिए, तो देखिए एक सौ ग्यारह में से तीन घटाइए कितना होगा एक सौ आठ होगा, ठीक है। यहाँ पे एन माइनस वन गुणे डी होगा। अब क्या डी की जगह कितना है फ्रेंड्स, डी की जगह तीन है ना, तो यहाँ पे तीन रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या करना है आपको, तीन रखना है। देखिए यहाँ पे रखे थे, यहाँ पे तीन रखना है आपको, ठीक है। अब तीन को क्या करेंगे, पक्षांतर करेंगे तो गुणा में है तो इसके बटा में आ जाएगा तीन, ठीक है। यहाँ पर होगा एन माइनस वन। अब देखिए तीन से इसको कटा लीजिएगा, तीन एक एम तीन, ये हो जाएगा तितली के नौ, तीन छः अट्ठारह, छत्तीस हो जाएगा, छत्तीस एन माइनस वन हो जाएगा। अब फ्रेंड्स क्या करना है आपको कि माइनस एन का मान ज्ञात करना है तो ए को पक्षांतर कर लीजिएगा, छत्तीस माइनस एक इधर ए प्लस हो जाएगा तो एन बराबर, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए आप इसको जोड़ लीजिए, छत्तीस में एक जोड़ेंगे कितना होगा, सैंतीस होगा ना, एन बराबर कितना हो गया आपका, एन बराबर हुआ सैंतीस। तो फ्रेंड्स यहाँ पे पदों की संख्या कितना आया आपका, पदों की संख्या एन बराबर सैंतीस आ गया और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक। इस तरह आप आंसर लिख लीजिएगा। इसलिए कि आप ऊपर मान चुके हैं कि एन जो होता है पदों की संख्या है, तो पदों की संख्या एन बराबर कितना आ गया सैंतीस, और यही आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा कि ये सवाल आपको कैसे लगाना है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। आपके सामने देखिए अगला नंबर का सवाल क्या है, ध्यान दीजिएगा। आपका पांचवा नंबर का देखिए फ्रेंड्स सवाल क्या है कि आपका समांतर श्रेणी दिया है तीन, आठ, तेरह और अट्ठारह का कौन सा पद अठहत्तर है, ठीक है। देखिए इसको कैसे हल करेंगे फ्रेंड्स, पहले यहाँ पे लिखिएगा हल, ठीक है। हल लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ से देखिए ये एक श्रेणी दिया है आपका, इसमें जो यहाँ पे दिया है फ्रेंड्स तीन, ठीक है। यहाँ पे तीन को ध्यान दीजिए तो क्या है आपका प्रथम पद है ना, यहाँ पे लिखिएगा प्रथम पद एन, क्या प्रथम पद को ए से दिखाते ए बराबर कितना है आपका तीन है तो तीन लिख लीजिए, ठीक है, लिख लीजिए। इसके बाद सर्वांतर लिखिए फ्रेंड्स, देखिए आप लिखिएगा सर्वांतर, सर्वांतर को डी से दिखाते हैं और सर्वांतर देखिए फ्रेंड्स आपको बार बार बता रहे हैं जिससे आप पता चल गया कैसे ज्ञात करते हैं। दो पद में अगले वाले पद से प्रथम पद को घटा लीजिए, आठ में से तीन घटा लीजिए, कितना होगा पाँच, यानी डी का मान आ गया आपका पाँच। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कह रहे कौन सा पद अठहत्तर होगा, तो यहाँ मान लीजिएगा कि यनवा पद आपका क्या होगा, यनवा पद क्या होगा अठहत्तर होगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको अभी बताएं कि यनवा पद का फार्मूला क्या लगेगा, यनवा पद का formula A N A plus N minus one into D, ठीक है। यहाँ पे फार्मूला लगाइए, यहाँ पे लिखिए कि यनवा पद, यनवा पद बड़ा फार्मूला है तो A plus N minus one into D. अब यहाँ बस मान रख लीजिए, यनवा पद का मान कितना दिया अठहत्तर, तो यहाँ पे अठहत्तर रखिए। ए का मान कितना है तीन है तो तीन कीजिए, प्लस यहाँ पे एन आपको ज्ञात करना कौन सा पद है ना, तो एन ज्ञात करना आपको, तो एन यहाँ पे रहने दीजिए, माइनस वन और गुणे डी का मान कितना है पाँच है तो पाँच कर लीजिए। अब इसको पक्षांतर करेंगे, देखिए अठहत्तर माइनस तीन कर लीजिए बराबर एन माइनस वन गुणे पाँच कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या अठहत्तर में से तीन घटाएं कितना हो जाएगा, पचहत्तर होगा, ये होगा एन माइनस वन गुणे पाँच। देखिए पचहत्तर है, पाँच गुणे में पक्षांतर करेंगे तो क्या होगा, इसके बटा में आ जाएगा, ये होगा एन माइनस वन। पाँच को पचहत्तर में देंगे कितने बार, देखिए कितने बार में, पंद्रह बार में ना, ये हो जाएगा एन माइनस वन, ठीक है। देखिए पाँच के पाँच पंद्रह बार में कटेगा, ठीक है, तो पंद्रह लिख लेंगे। एक को पक्षांतर कर लीजिए, यहाँ पंद्रह होगा, एक इधर आएगा तो माइनस इधर आके क्या हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा एन। पंद्रह कितना हो जाएगा, सोलह, तो एन आ गया आपका। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जोड़ लीजिएगा, एन बराबर सोलह हो गया। यहाँ पे आंसर कैसे लिखेंगे, देखिए आंसर लिखिएगा, यहाँ पे कौन सा पद यानी पदों की टोटल संख्या कितना होगा फ्रेंड्स, अब क्या बताएंगे, देखिए यहाँ पे क्या पूछा है, कौन सा पद यानी एन का मान बताया तो कौन सा पद आया आपका, यहाँ पे सोलह है ना, यहाँ पे आंसर लिखेंगे सोलहवां, सोलहवां पद कितना होगा आपका, सोलहवां पद अठहत्तर होगा, ठीक है। ये आंसर में लिख लेना है आपको, सोलहवां पद क्या हो जाएगा आपका, अठहत्तर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपका अगला नंबर का सवाल देखिए क्या है फ्रेंड्स, samaantar shreni आठ तीन माइनस दो डॉट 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 के प्रथम बाईस पदों का योग ज्ञात करना है फ्रेंड्स। अब देखिए आपको योग ज्ञात करना है तो samaantar shreni में योग का फार्मूला क्या होता है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ एनवा पद पे जो सवाल बन सकते हैं बता दिए, अंतिम पद दिया रहेगा तो ये फार्मूला लगाना है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स एन पदों का योग ज्ञात करना होगा, यानी पदों का योग ज्ञात करना होगा तो ये फार्मूला एस एन बराबर एन बटा के दो अगले कोष्ठ में two A plus N minus one into D. यहाँ पे एन का मतलब होता है पदों की संख्या, ए का मतलब होता है प्रथम पद, एन का मतलब पदों की संख्या, डी मतलब सर्वांतर, और एस एन का मतलब होता है एन पदों का योग। या ये फार्मूला लगेगा या योग का अगला फार्मूला होता है एस एन बराबर एन बटा के दो कोष्ठ में ए प्लस ए एन, ठीक है। यदि देखिए आपके सवाल में प्रथम पद दिया होगा और यहाँ पे एनवा पद दिया होगा तब ये फार्मूला आपको लगाना है। या इसके अलावा देखिए एन पदों का योग एस एन एन बटा के दो कोष्ठ में ए प्लस एन, यदि आपको प्रथम पद पता होगा और अंतिम पद पता होगा तब ये वाला फार्मूला लगाना है। ये तीनों फार्मूला आपका क्या होता है, एन पदों का योगफल का फार्मूला होता है। समझ में आ गया होगा तीनों फार्मूला। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो सवाल कह रहा है क्या कह रहा है, चलिए इसको लिखते हैं पहले। देखिए फ्रेंड्स जब इसको लिखेंगे आप तो यहाँ पे लिखिएगा पहले हल। जब हल लिखेंगे फ्रेंड्स देखिए अब दिया क्या है पहले उसको लिख लेते हैं। यहाँ पे आठ है, ये प्रथम पद है ना, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रथम पद। प्रथम पद को ए से दिखाते हैं, ए बराबर कितना है आठ, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे आपको चाहिए सर्वांतर। अब सर्वांतर को देखिए डी से दिखाते हैं, ये क्या होता है देखिए दो पद ले लीजिए। अब इसमें से क्या करेंगे, पहला पद घटाएंगे, यानी तीन में से क्या करेंगे आठ घटाएंगे, तो कितना हो जाएगा माइनस पाँच हो जाएगा। यहाँ प्रथम यानी बाईस पदों का, यहाँ पदों की संख्या कितना दिया है, पदों की संख्या, अर्थात एन का मान कितना दिया है आपका, बाईस दिया, क्या दिया है, बाईस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या कर, बाईस पदों को योग कर रहा है ना, यहाँ पे लिखिएगा आप फार्मूला में कि एन पदों का योग, फार्मूला क्या होता है, यस एन बराबर, अभी आपको फार्मूला बताएं, देखिए यस एन बराबर ये फार्मूला होता है, ये वाला फार्मूला यहाँ पे प्रयोग करना है आपको, यानी कि एन बटा के दो होता है, कोष्ठ में टू ए और क्या लिखेंगे, two A plus N minus one into D रख लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे मान रख लीजिए फ्रेंड्स, देखिए एन का मान कितना है बाईस, तो बाईस बटा के दो कर लीजिए, कोष्टक बंद कर लीजिए, दो गुणा ए का मान कितना है, देखिए ए मान आठ है तो यहाँ पर आठ कर लीजिए, प्लस एन का मान कितना बाईस, तो बाईस रखिए, माइनस एक गुणे डी का मान कितना माइनस पाँच, तो माइनस पाँच रख लीजिए और कोष्टक बंद कर लीजिए। अब इसी को हल करना है फ्रेंड्स, जितना जल्दी हल कर लेंगे उतना जल्दी आंसर आ जाएगा। दो का भाग ग्यारह में देंगे कितने बार, ग्यारह बार, दो का भाग बाईस में देंगे तो ग्यारह बार में कटेगा ना, देखिए दो एक एम दो ग्यारह बार में ग्यारह कर लेंगे, कोष्टक में आठ दूना के सोलह प्लस इक्कीस में सब बाईस में से एक घटाएंगे तो इक्कीस, और गुणा कितना है माइनस पाँच है। अब देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे ग्यारह करेंगे, कोष्टक कर लीजिए सोलह प्लस पाँच का गुणा करेंगे, देखिए पाँच के पाँच, पाँच दूना के दस, देखिए प्लस का माइनस में गुणा करेंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे आपका आ जाएगा माइनस आ जाएगा, ठीक है, बराबर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ग्यारह तो ग्यारह कीजिए गुणे, अब एक सौ पाँच में से सोलह घटा लीजिए, घटा लीजिए ना, तो ये पंद्रह में छः गया नौ हो जाएगा, और यहाँ पे से नौ में से एक गया आठ हो जाएगा, कितना हो जाएगा नवासी। वह देखिए माइनस में से घटे तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका नवासी, माइनस नवासी हो जाएगा, ठीक है। एक बार घटा के देख लीजिएगा, पंद्रह छः आठ एक नौ एक दस, सही है, ठीक है। अब यहाँ पे गुणा कर लीजिएगा फ्रेंड, देखिए ग्यारह का इसमें गुणा करेंगे तो ग्यारह निन्यानवे होगा, हासिल आपका नौ लग जाएगा, और ग्यारह अट्ठासी, अट्ठासी में नौ जोड़ दीजिए कितना हो जाएगा संतानवे, या माइनस हो तो माइनस हो जाएगा। तो आपका एन पदों का योग कितना हुआ माइनस नौ सौ उन्यासी, ठीक है। अब यही फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा, यहीं पे एन बाईस पदों का योग क्या हो जाएगा, यही आपका बाईस पदों का योग आ जाएगा। समझ में आ गया होगा फ्रेंड्स, ठीक है। अब चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका सातवां नंबर का सवाल है, ये सवाल आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। देखिए कह रहा जीरो और सौ के बीच की विषम संख्याओं का योग ज्ञात कीजिए। आपको यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्या ज्ञात करना है, योग ज्ञात करना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे हल लिखिएगा, हल लिखने के बाद आप देखिए कैसे आपको लिखना है। कह रहा जीरो और सौ के बीच में, तो पहले जीरो और सौ के बीच में विषम संख्या लिखिए। तो देखिए आपको विषम संख्या लिखेंगे तो यहाँ पे लिखिए विषम संख्या, जब विषम संख्या लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, पहले एक आएगा विषम संख्या के बाद, फिर इसके बाद तीन आएगा, पाँच आएगा, सात आएगा, डॉट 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 इसी तरह करते चले जाएंगे। तो सौ के बीच में आना चाहिए, यानी सौ से कम, सौ से कम यदि विषम संख्या देखेंगे तो क्या आ जाएगा इसके बीच में, निन्यानवे आ जाएगा, ठीक है। ये जितनी भी संख्या लिखा गया है आपका विषम संख्या लिखा गया है। इसमें देखेंगे फ्रेंड्स तो आपका प्रथम पद क्या है, प्रथम पद, प्रथम पद ए बराबर कितना, एक है ना, तो एक लिख लेंगे, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए आपका प्रथम पद हो गया, सर्वांतर लिखिए, सर्वांतर, सर्वांतर आपको तो पता चल गया होगा अब तक सर्वांतर कैसे ज्ञात करना है। तो तीन में से क्या करेंगे, एक घटा लीजिए, तीन माइनस एक बराबर दो हो गया, ठीक है। अब इस सवाल में देखिए फ्रेंड्स कि आपका एक से लेकर सौ तक के बीच में विषम संख्या, एक से लेकर स्टार्ट करेंगे और निन्यानवे तक देखेंगे तो ये विषम संख्या, तो ये निन्यानवे के आदम सबसे लास्ट में आ रहा है ना, तो इसका मतलब अंतिम पद क्या हो जाएगा, अंतिम पद, अंतिम पद क्या हो जाएगा, अंतिम पद को यल से दिखाते यल बराबर कितना हो जाएगा, निन्यानवे। अब फ्रेंड्स एक चीज़ ध्यान दीजिएगा इस सवाल में कि आपका टोटल कितने पद है, यानी पदों की संख्या आपको ज्ञात नहीं है। तो पहले देखिए आपको योग ज्ञात करने के लिए, देखिए आपका मेन फार्मूला जब योग ज्ञात करना है तो योग ज्ञात करने के लिए एन पदों के योग ज्ञात करते हैं, इसमें पदों की संख्या आपको पता होना चाहिए कितने पद, जो कि आपको पता नहीं है। लेकिन देखिए फ्रेंड्स जब आपका अंतिम पद पता होगा तो आपको जब अंतिम पद पता होता है तो पहले ये और अंतिम पद का फार्मूला एक ही होता है, यही फार्मूला लगाना पड़ेगा। यल बराबर A plus N minus one into D, जहाँ से आप एन का मान यानी पदों की संख्या ज्ञात कर सकते हैं। यहाँ पर लगाइएगा फार्मूला अंतिम पद बराबर, पहले देखिएगा जैसे लगा रहा हूँ उसी तरह लगाइएगा, ठीक है। अंतिम पद यल बराबर फार्मूला क्या होता है आपका, A plus N minus one into D, इस पर रख के पहले लगाइए। चलिए देखते हैं यल का मान कितना दिया है, निन्यानवे, तो निन्यानवे रखिए बराबर ए का मान कितना दिया, एक है तो एक कर लीजिए, प्लस एन का मान ज्ञात करना है N minus one into D का मान कितना दिया, दो है तो दो कर लीजिए। समझ में आ रहा होगा फ्रेंड्स। अब देखिए एक को पक्षांतर करेंगे, निन्यानवे माइनस एक, ठीक है, एन माइनस वन गुणे दो, अब घटा लीजिए, ये हो जाएगा आपका अंठानवे। देखिए एन माइनस वन गुणे दो, दो गुणा में पक्षांतर करेंगे तो अंठानवे बटा कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा ना, अंठानवे बटा के दो। अब यहाँ पे देखिए एन माइनस वन भाग देंगे तो देखिए दो चौको आठ, दो नौ अट्ठारह, उनचास हो जाएगा। एन माइनस वन एक को पक्षांतर कर लीजिए, उनचास माइनस एक है तो इधर आकर प्लस एक हो जाएगा एन। देखिए जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे हो जाएगा पचास। तो एन का मान आ गया फ्रेंड्स पचास, एन का मान कितना आया आपका पचास आ गया, ठीक है। यहाँ पदों की संख्या कुछ पता चल गया ना। अब यहाँ पे योग ज्ञात करना है तो अब यहाँ पे लिखिएगा एन पदों का योग या पचास पद है ना, तो यहाँ पे लिखिएगा पचास पदों का योग या एन पदों का योग, चलिए लिख लेते हैं एन पदों का योग। चलिए इसका फार्मूला लिखते हैं। देखिए फार्मूला क्या हो जाएगा, एन बटा के दो कोष्ट में two A plus N minus one into D, यही फार्मूला होता है। अभी ये फार्मूला बताएं, देखिए एक बार देख लीजिएगा। एन पदों का योग एन बटा के दो two A plus N minus one into D, ठीक है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, अब बस मान रखना है आपको और रख के बस आपको हल कर लेना है। एन का मान कितना आया है फ्रेंड्स, तो पचास आया। देखिए यहाँ पे एन का मान कितना है, पचास आया, तो पचास रखिए। यहाँ पे कितना रखेंगे, पचास बटा के दो बना लेंगे। दो गुणे ए का मान कितना, एक है तो एक रखिए, प्लस एन का मान कितना है, एन का मान पचास है तो पचास कीजिए, माइनस एक कर लीजिए, गुणे डी का मान कितना है, दो है तो दो कर लीजिए, एक कोष्टक बंद कर लीजिए। अब इसी को फ्रेंड्स आपको हल करना है। देखिए यहाँ दो का भाग पचास में देंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। दो का गुणा एक में करेंगे दो हो जाएगा, पचास में से घटाएंगे कितना, उनचास हो जाएगा और गुणे दो हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे रखिएगा पच्चीस, ठीक है, यहाँ पे दो हो जाएगा प्लस, अब उनचास में दो का गुणा कर लीजिए फ्रेंड, जब करेंगे तो दो नौ अट्ठारह होगा, दो चौका आठ एक नौ हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे होगा पच्चीस गुणे अंठानवे में दो जोड़ेंगे कितना होगा, सौ, और सौ का गुणा पच्चीस में कर लीजिए कितना हो जाएगा, पच्चीस सौ, यानी बाईस पदों का योग कितना आया फ्रेंड्स, पच्चीस सौ आया। और यही फ्रेंड्स आपको क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। सॉरी दोस्तों बाईस नहीं पचास पदों का ना, यानी विषम संख्याओं का योग कितना होगा आपका, जीरो और सौ के बीच में, जीरो और सौ के बीच में जितनी भी विषम संख्या है उसका योग कितना होगा, पच्चीस सौ, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये आपके कुछ samaantar shreni के सबसे इंपॉर्टेंट सवाल थे और सभी बेसिक कंसेप्ट आपको बताएं फ्रेंड्स। इस वीडियो का आप एक दो बार देख लेते हैं तो samaantar shreni से आपके बोर्ड के एग्जाम में जो प्रश्न बनेगा आप आसानी से उस सवाल को आप हल कर लेंगे और आसानी से हल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को फ्रेंड्स अधिक से अधिक अपने दोस्तों के पास शेयर करें, ठीक है।